तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका नॉलेज एंटरटेनर्स में। दोस्तों मेरा नाम है कपिल और गाइस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्या होती हैं WinRAR files, क्या इसके यूजेस होते हैं और कैसे ये सारी चीज़ें वर्क करती हैं, कैसे हम इनसे फाइल को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं या फिर कैसे WinRAR file को बना सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो में पूरी डिटेल में बताने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, तभी आपको पूरी चीज़ें समझ आ पाएंगी। तो दोस्तों आइए अब ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चलते हैं मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पर और वहाँ से देखते हैं कि कैसे हमें इन सभी चीज़ों को करना है और सीखना है। तो दोस्तों अभी हम यहाँ पर मेरी लैपटॉप स्क्रीन पर आ चुके हैं और मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ कि RAR file एक्चुअल में होती क्या है। तो दोस्तों देखिए, जैसे अभी हम बात करने वाले हैं RAR file के बारे में, ठीक है। तो RAR file क्या होती है, जैसे कि देखिए, अगर आप कई बार ऐसा देखते होंगे कि आप किसी भी सॉफ्टवेयर को जब डाउनलोड करते हैं तो वहाँ पर आपको जो सॉफ्टवेयर है ना वो ज़्यादातर RAR file में मिलता है। मतलब कि क्या होता है, जो बड़े सॉफ्टवेयर होते हैं ना या फिर जो ज़्यादा विंडोज़ होती हैं वो आपको RAR file में मिलती हैं। उसके बाद आपको उसे करना होता है एक्सट्रैक्ट, जिससे कि क्या होता है वो बड़ी फाइल आपके सामने आ जाती है। तो दोस्तों सिंपली एक छोटा सा प्रोसेस बताऊँ कि कंप्रेस करने के प्रोसेस से ही यहाँ पर RAR file बनती है। तो क्यों करते हैं कंप्रेस, सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ। अब मान लीजिए कि कोई आपकी टेन जी बी की चीज़ है, आपको किसी को वो सेंड करनी है, लेकिन आपको टेन जी बी सेंड करने में ज़्यादा टाइम लगेगा या फिर टेन जी बी डाउनलोड करने में ज़्यादा टाइम लगेगा। तो ज़्यादातर यहाँ पर क्या होता है, जब भी आप वेबसाइट पर कोई सॉफ्टवेयर देखते हैं उसकी जीबी को कम करने के लिए उसे कंप्रेस कर लिया जाता है। कंप्रेस करने का क्या मतलब है कि सारी चीज़ों को उठाकर किसी एक चीज़ में डाल दिया और जिससे कि उसकी एक चीज़ को उठाने की जो कैपेबिलिटी है वो ज़्यादा होती है। मान लीजिए आपके पास कितना ज़्यादा सामान है और आप उसे ऐसे अगर उठाने की कोशिश करेंगे वो नहीं उठाओगा, लेकिन अगर आप उसे क्या करें एक सूटकेस में डाल दें और एक सूटकेस को उठा लें तो वो आपको थोड़ा सिंपल लगेगा। तो बिल्कुल इसी तरह से दोस्तों ये फाइल्स का एक सूटकेस है। यहाँ पर क्या होता है, कितनी ज़्यादा फाइल्स को एक चीज़ में डालकर उसकी जो चीज़ है उसे कंप्रेस कर लिया जाता है और जब आप उसके सूटकेस को खोलते हैं तो वहाँ से कितनी ज़्यादा फाइल्स आ जाती हैं। बिल्कुल इसी तरीके से यहाँ पर है RAR file. तो बहुत सारी चीज़ों को कंप्रेस करने के लिए, इकट्ठा एक जगह पर प्रोवाइड करने के लिए यहाँ पर RAR file का यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो अब कैसे बनती है RAR file वो वीडियो के एंड तक जाते जाते आपको बताऊंगा, वो आप ध्यान से देखिएगा, और कैसे इसे एक्सट्रैक्ट करना है वो अभी हम देखते हैं। तो अभी हमने बात की है कि RAR file क्या होती है। अब हम बात करने वाले हैं कि इसको ओपन करने के लिए कौन सा सॉफ्टवेयर चाहिए। तो ओपन करने के लिए जो सॉफ्टवेयर चाहिए वो चाहिए WinRAR, जो मैंने अभी यहाँ पर टाइप किया है। ये वाला सॉफ्टवेयर आपको चाहिए ही चाहिए अगर आप किसी भी RAR file को एक्सट्रैक्ट करना चाहते हो तो। तो दोस्तों अब बात करते हैं इसे कैसे डाउनलोड करना है, कैसे यूज़ करना है। तो दोस्तों देखिए, WinRAR आपको कहाँ से मिलेगा, आपको सिंपली यहाँ पर गूगल क्रोम पर जाना है, आपको अपने ब्राउजर को ओपन कर लेना है, ठीक है। तो जैसे आप ब्राउजर को ओपन कर लेंगे उसके बाद आपको चले जाना है गूगल पर। गूगल पर आपको यहाँ पर टाइप करना है RAR लैब, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आपने इस यहाँ पर RAR लैब को आपने जब यहाँ पर टाइप किया तो आपके सामने यहाँ पर फर्स्ट ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी। जैसे देखिए मैं आपको यहाँ पर जूम कर कर दिखा रहा हूँ, आपको इस पर चले जाना है, ठीक है। जूम आउट कर लेते हैं।
और जब आप इस पर चले जाएंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको winrar यहाँ पर मिल जाएगा, जिसे आप यूज़ कर सकते हैं अपनी किसी भी फाइल को एक्सट्रैक्ट करने के लिए, ठीक है। तो अभी आपको इसे डाउनलोड कैसे करना है, जैसे देखिए अभी मुझे फिर से यहाँ पर जूम करना पड़ेगा। तो देखिए अभी यहाँ पर आपको कई चीज़ें मिल रही होंगी, जैसे आपको हर एक लैंग्वेज में यहाँ पर winrar मिल रहा होगा। तो हमें यहाँ पर कौन सी लैंग्वेज में चाहिए, जो कि अगर आपकी इंग्लिश लैंग्वेज है तो मेरी इंग्लिश लैंग्वेज है, मैं अभी यहाँ पर ढूंढता हूँ कि इंग्लिश कहाँ पे है। जैसे देखिए यहाँ पर हमारी जो लैंग्वेज है वो इंग्लिश यहाँ पर हमें दिखाई दे रही है, ठीक है। तो अभी बात आती है कि हमारी विंडो कौन सी है। ये तो आपको पता होगा कि 64 बिट होती है विंडो और 32 बिट होती है विंडो। तो अगर आपको इसके बारे में नहीं पता है तो मैं अभी आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, आप यहाँ पर ध्यान से देख लीजिएगा। तो आपको यहाँ पर क्या जाना है, यहाँ पर आपको रन पर चले जाना है। रन पर जाने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है सिस्टम इन्फो, ठीक है। तो अभी मैंने यहाँ पर इसे क्या किया, इसे मैंने टाइप कर दिया, ठीक है। तो अभी इसके टाइप करने के बाद यहाँ पर आपको दिखा देगा कि आपकी जो विंडो है वो कौन सी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए लिखा होगा X sixty four based P C। तो देखिए सिस्टम टाइप पर यहाँ पर लिखा होगा कि मेरी जो है वो यहाँ पर 64 बिट वाली विंडो चल रही है। इसी तरीके से आप भी अगर सिस्टम इन्फो पर जाकर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर दिखा देगा कि आपका सिस्टम टाइप कौन सा है, ठीक है। तो मुझे पता चल चुका है मेरी 64 बिट है। तो मैं क्या करने वाला हूँ, इससे डाउनलोड करने वाला हूँ। तो मुझे क्या करना है, अभी यहाँ पर 64 बिट पर क्या कर देना है, क्लिक कर देना है। तो देखिए जैसे मैंने क्लिक किया यहाँ पर मेरा winrar है जो वो अभी डाउनलोड हो चुका है। तो अभी मैं इसे ओपन करता हूँ, ठीक है। तो ओपन करने के बाद इसे बिल्कुल ऐसे ही यस यस करना है और उसके बाद इसे कर देना है इंस्टॉल, ठीक है। तो ये सारा प्रोसेस था इसे डाउनलोड करने का। तो अगर आप डायरेक्टली इस वेबसाइट के लिंक पर जाना चाहते हैं तो अभी आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना और वहाँ पर जाकर जब उस पर लिंक पर क्लिक करेंगे मैं वहाँ पर प्रोवाइड कर दूंगा, तो डायरेक्टली आप इस इंटरफेस आ जाओगे। तो यहाँ पर इस इंटरफेस पर आकर अगर आपकी 32 बिट है उसे डाउनलोड कर लेना, अगर 64 बिट है तो उसे डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो उसके बाद अभी हम करते हैं मिनिमाइज। तो अभी देखिए यहाँ पर मैंने ना एक जो winrar file यहाँ पर डाउनलोड कर कर रखी हुई थी, जो मेलोडी कुछ लूप्स हैं, ठीक है। तो इसकी प्रॉपर्टीज़ चेक करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने इसकी प्रॉपर्टी चेक की तो यहाँ पर हमें ये winrar में दिखा रहा है, ठीक है, zip file दिखा रहा है। तो अभी ये rar file है, ठीक है। तो हमें इसे कैसे यहाँ पर करना है अब एक्सट्रैक्ट, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों देखिए अभी हमारे सामने ये वाली फाइल है, तो हमें इस पर क्या करना है, मैं इस पर करता हूँ डबल क्लिक, ठीक है। तो मैंने डबल क्लिक किया, उसके बाद मैं इसे करता हूँ ओके। तो देखिए यहाँ पर जो सारा winrar ने क्या किया है, जो भी इसकी फाइल्स इसके बीच में थी, मतलब कि जो सारी फाइल्स इस सूटकेस के बीच में थी वो यहाँ पर मुझे दिखा दी हैं। अब मेरी मर्जी है कि मैं सभी को यहाँ पर एक्सट्रैक्ट करना चाहता हूँ। एक्सट्रैक्ट का क्या मतलब है, इससे मैं उठाकर बाहर लाना चाहता हूँ अपने यूज़ के लिए। तो मैं क्या करता हूँ, मुझे चाहिए ये वाले चाहिए इमेज है ना, मैंने इसको उठाया और यहाँ पर पेस्ट कर दिया। देखिए ये वाली इमेज यहाँ पर आ चुकी है। तो दोस्तों इस तरीके से आपको क्या करना है, इसे करना है एक्सट्रैक्ट। तो एक्सट्रैक्ट करने का क्या मतलब है, वहाँ से फाइल को निकाल लिया और अब आप कहीं पर भी इसे यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको अब कहीं पर भी zip file या फिर rar file मिलती है तो winrar से आपका सोल्यूशन 100% यहाँ पर होने वाला है। तो ठीक है दोस्तों, इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर अपनी फाइल को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। तो एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपकी जो भी फाइल है आप उसे डाउनलोड कीजिए और आप अपने यहाँ पर उसे यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर पूरी कोशिश की है कि मैं आपको डिटेल में समझा सकूं कि क्या होती हैं rar और zip files और कैसे हमें उसे एक्सट्रैक्ट करना है, कहां से हमें winrar software को डाउनलोड करना है, तो वो सारी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पर बता दी हैं। तो दोस्तों इसके बाद अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है, आपको एक प्रॉब्लम आ सकती है कि winrar जो आपको वहाँ पर मिलेगा वेबसाइट में उसमें 40 डेज़ का सिर्फ ट्रायल होगा। तो कैसे फुल वर्जन को डाउनलोड करना है और कैसे बाकी सब चीज़ों को करना है, तो दोस्तों उन सभी चीज़ों के लिए अगर आपकी कोई भी क्वेरी आती है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर जाइए और वहाँ पर जाकर आप मेरी आईडी पर जब मुझे मैसेज करेंगे तो दोस्तों उस चीज़ का भी सोल्यूशन मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो अगर और भी कोई क्वेरी आती है या फिर आपका कोई क्वेश्चन आता है जो आपको कंप्यूटर के रिलेटेड समझ नहीं आ रहा है तो दोस्तों आप जरूर जाकर यहाँ पर कमेंट भी कर सकते हैं, इंस्टाग्राम की आईडी पर जाकर मुझे मैसेज भी कर सकते हैं। तो मैं पूरी कोशिश करूंगा कि 100% आपके हर क्वेश्चन का आंसर दे पाऊं और आपकी हर क्वेरी को सॉल्व कर सकूं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। और हाँ दोस्तों, अगर पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, बेल आइकन को हिट कर लो, तभी आने वाले टाइम में ऐसी और वीडियोस आपको मेरे चैनल पर मिलती रहेंगी। तो दोस्तों जल्दी मिलेंगे ऐसी और कई वीडियोस के साथ, तो तब तक के लिए आप सभी को अलविदा दोस्तों।